जय हिंद, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel KAISAR chhattisgarhiya में। दोस्तों, अभी मैं अपने मित्र रंजीत सिंह के यहाँ आया हुआ हूँ और उन्होंने मुझे कुछ खास चीज़ दिखाया जिससे आप सभी का अभी परिचय मैं कराऊंगा। ये देखिए, एक मछली है, इसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन कई लोग इसको सांप मछली बोलते हैं और कई लोग इसे सांप समझ ही लेते हैं। और ये मेरे मित्र हैं रंजीत सिंह, अब ये मछली के बारे में आपको कुछ बताएंगे।
हमारे मित्र केसर हुसैन छत्तीसगढ़िया के यूट्यूब चैनल पे सभी का बहुत बहुत अभिनंदन, नमस्कार सभी भाइयों को। मैं हमारे मित्र को केसर को मैं एक मछली के बारे में दिखाना चाहता हूँ, मछली के विषय में बताना चाहता हूँ। ये हमारे क्षेत्र में बहुत दुर्लभ हो गया है ये मछली। इसे एल फिश भी कहा जाता है और हमारे क्षेत्र में इसे डुगडुगिया मछली कहते हैं। और यह मछली सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक है, ऐसा बताया जाता है। ये अनुभव तो मैंने नहीं किया है, लेकिन इस मछली के बारे में बोला जाता है कि इस मछली से अगर शरीर में किसी प्रकार की कमजोरी है तो इसके खून को, इसके रक्त को कच्चा पिया जाता है, जिससे कि उसके शरीर में उसकी कमजोरी खत्म हो जाती है, ऐसा बताया गया है। मैं इसको किसी प्रमाण के द्वारा तो मैं नहीं बता पाऊंगा, लेकिन सुना है उस विषय, उस बारे में मैं बता रहा हूँ कि यह
हाँ, बचपन से हम लोगों ने भी ये वाली बात सुन रखी है कि इसके खून को अगर पी लें हम काट के, उससे हर किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन अगर कोई किसी तरह के रोग से, ऐसी किसी रोग से जूझ रहा हो जिसके उपचार को करा के परेशान है, थक गया है, तो स्वाभाविक ही वो कुछ भी कर सकता है।
हाँ, और ज़्यादा मछली को तो पानी के बगैर रखा नहीं जाता है, इसलिए हम इसे पानी में डाल दे रहे हैं।
पुनः, हाँ, ये कहाँ ज़्यादा मिलता है?
हाँ, पुनः पानी में। ये कीचड़ दलदली क्षेत्रों में ही ज़्यादा पाया जाता है। खेत में कीचड़, किसी खेत में पानी का जमा हो जाता है, इसको डोभा कहते हैं हमारे क्षेत्र में।
हाँ हाँ,
उस, उस जगह पे यह मछली प्राय, प्राय इसका बहुत ये दुर्लभ होते जा रहा है और हमें चाहिए कि हम इसका संरक्षण भी करें और इसके बारे में लोगों को जागरूक भी करें ताकि इसका बढ़ावा हो सके हमारे क्षेत्र में। यह बहुत ही लाभदायक मछली है,
औषधि गुणों से भरपूर है, तो इसको बिल्कुल इसका संरक्षण और इसके उत्थान पे कार्य करना चाहिए। और ये देखिए पानी में कुछ दिनों से, हम्म, प्रथम दृष्टि में कोई भी इसे देखे तो सांप कह के डर ही जाएगा, जिसको जानकारी ना हो।
बिल्कुल सांप की तरह दिखाई देता है ये। और हमारे केसर भाई को सांप के बारे में कुछ ज्यादा ही जानकारी है।
<laughs>
एक क्या चिकट केलबे किसने कहा जाता है, जो इसी प्रकार दिखाई देता है।
हाँ हाँ हाँ,
हाँ, जिसे हम हमारे क्षेत्र में ढोड़िया सांप भी कहते हैं, बिल्कुल उसी की तरह दिखाई देता है।
मिलता जुलता है।
हाँ, बहुत सारे सांपों के बारे में मैं हमारे केसर हुसैन और राहुल हमारा छोटा भाई, उन्होंने बहुत सारे सांपों के बारे में इतना हमें जानकारी दिया है कि हम बहुत सारे सांपों के बारे में जान गए हैं। बहुत सी, बहुत सारी, बहुत बहुत धन्यवाद है हमारे क्षेत्र को जागरूक करने के लिए केसर भाई, आप सभी को, आपकी जितनी संस्था है सभी सदस्यों को भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।